मेरी अपनी पसंद K T B jewel palace.
K T B jewel palace की फर्स्ट एनिवर्सरी के मौके पर मेगा ऑफर 30 परसेंट दिया जा रहा है, वो भी V A on gold jewellery पर।
दो दिलों का संगम, दो रिश्तों का संगम, संगम पैलेस।
शोभा कांची सारी संतोषी रायचूर हब गांधी चौक रायचूर।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। This is Mohammad Ashar Hussain from Ivano Frankivsk National Medical University, first year student. अभी अपन लोग निकल रहे हैं रोमानिया बॉर्डर। आप लोग से गुजारिश है कि अपने लिए दुआ करें। अपनी तैयारी देख सकते हैं आप यहाँ पे कि सब लोग यहाँ पे तैयार है निकलने के लिए, अपने सूटकेस वगैरह बैग्स लेके। अपने से ज़्यादा अपने पेरेंट्स भी वरीड है, तो मैं सबसे गुजारिश करता हूँ कि आप लोग अपने हमारे लिए दुआ करें और परेशान ना हो।
आदाब नाजरीन, वन टीवी का खुसूसी प्रोग्राम ख़ास लोग ख़ास बात में आज मेरे सामने मौजूद है। जी हाँ नाजरीन, इनका ताल्लुक़ तो रायचूर शहर से है, मगर इन दिनों जो जंग यूक्रेन बीच में चल रही है उसको लेकर ना कि हिंदुस्तान बल्कि पूरे आलम में एक दहशत बनी हुई है और ख़ास तौर पर हिंदुस्तान की भी नज़र थी, इसलिए कि हिंदुस्तान के कई स्टूडेंट्स यूक्रेन को गए हुए थे। आइए कई एक स्टूडेंट्स जो यूक्रेन में फंसे हुए थे, कई लोग दुआएं कर रहे थे उनके वापसी के लिए, कई लोग ना जाने परेशान थे और कई एक स्टूडेंट्स आ भी नहीं सके और कई लोग वहाँ पर फंसे हुए हैं। ज़िंदगी तेरे सितम से डरता कौन है, मौत आने से पहले मरता कौन है। अच्छे वक्त तो सभी साथ रह लिए, देखें बुरे वक्त साथ देता कौन है। आइए नाजरीन, जब इनका बुरा वक्त था कौन इनका साथ दिया, कैसा इनका सफ़र रहा। मेरे बीच अफसर जो स्नेक सेवर के नाम से रायचूर शहर में फेमस हैं,
ರಿಲೀಸ್ ಅಲ್ಲ ಆಹಾರ ತಿನ್ನೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ ಸತ್ತೋಗ್ತವ.
ತೆಗಿಬಾರ್ದಂದ್ರೆ ನಾವು ಸಂರಕ್ಷಣೆ ಮಾಡ್ಬೇಕಂತ ಅವ್ರು ಮಾಡೋ ಕೆಲಸ.
ಹ್ಞೂ ಅದೇ.
उनके फ़र्जंद अशर, मैं जानना चाहूँगा कि यूक्रेन में अशर का क्या हशर हुआ था, मैं उनसे पूछूंगा। A1 TV Urdu में आपका इस्तकबाल है।
सबको अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अशर है। मैं वहाँ यूक्रेन में इवानो फ्रैंकविस सिटी में था, मतलब वेस्टर्न साइड पे था मैं ज़्यादा। वहाँ पे 24 तारीख, फरवरी 24 तारीख को पहला अटैक शुरू हुआ रूस का। एयरपोर्ट्स डैमेज कर दिया। उसके बाद में उन मिसाइल सिटी में डालना शुरू कर दिया और जब हमारे को मजबूरन बंकर्स में जाना पड़ा। अ, फिर जल्दी जल्द से जल्द सामान इकट्ठा करके, मतलब खाने का पीने का सामान जितना भी था अपने पास लेके जाके हम बंकर्स में थे। एक दो घंटा थे। फिर बाद में जब सिचुएशन नॉर्मल हुई फिर हम ऊपर आए हॉस्टल में।
सबसे पहले मैं उस चीज़ पर रोशनी डालना चाहता हूँ, ख़ास तौर पर आप यूक्रेन पहुँचे क्यों, यहाँ से वहाँ पर स्टडी के लिए गए, उसकी ख़ास वजह क्या है?
आ, मतलब मैं वहाँ पे गया एमबीबीएस करने। यहाँ पे मेरे उतने मार्क्स नहीं थे कि जितना मैं गवर्नमेंट सीट ले सकूँ, और मैं मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूँ, तो प्राइवेट सीट उतना अफोर्ड नहीं कर सकते कि प्राइवेट सीट का दाम आपको मालूम है कि एक करोड़ है, एक करोड़ पच्चीस लाख, एक करोड़ बीस लाख, उतना ज़्यादा है। तो आम मिडिल क्लास फैमिली को उतना अफोर्ड करने वहाँ पे आपको तीस पैंतीस लाख तक सारा हो जाता।
वहाँ वहाँ कितना होता है यूक्रेन? तीस पैंतीस लाख में हो जाता।
जी।
तो यूक्रेन के कौन से शहर में रहते थे?
मैं इवानो फ्रैंकविस्क उतना ही।
हाँ, वो तकरीबन कितना बड़ा है शहर वो?
हाँ, रायचूर से रायचूर से थोड़ा बहुत बड़ा बोल सकते हैं आप।
अच्छा, आप कितने महीने हुआ था, कितने साल हुआ था, आपका क्या फर्स्ट ईयर था जाकर स्टडी का?
हाँ, मेरा फर्स्ट ईयर था, मेरे को गए हुए सिर्फ साढ़े तीन महीना हुआ था।
अच्छा, आपके साथ ग्रुप तो था ना, कितने लोग थे कर्नाटक के या आपके ग्रुप में कितने लोग थे?
कर्नाटक के मेरे साथ थे छब्बीस लोग।
कर्नाटक से, जो फर्स्ट ईयर में।
अच्छा, वो तमाम 26 लोग भी सही सलामत पहुंच गए?
जी, 26 लोग तो सही सलामत पहुंच गए। बाकी के अभी भी अटके हुए हैं थोड़ी जगह, जो ईस्टर्न साइड पे है, जो कैपिटल के साइड के, यूक्रेन का जो कैपिटल है।
अच्छा, आप जाकर कितने महीने हुआ था?
साढ़े तीन महीना, थ्री एंड हाफ मंथ्स।
अच्छा, ये जंग जब छिड़ी अचानक आपको जब मालूम हुआ तो वहाँ के हालात, वहाँ की सिचुएशन क्या थी?
जब शुरू हुई, मतलब साढ़े पाँच बजे सुबह के शुरू हुई जंग, साढ़े पाँच और छः के बीच में ये समय पे जंग शुरू हुई। इसके रूस ने जब इस पे एयरवेस पे डैमेज किया आके, यूक्रेन के एयरवेस एयरपोर्ट्स डैमेज कर दिया, और फिर ईस्टर्न साइड के मिसाइल्स, मतलब सिटी में मिसाइल्स डाला, शेलिंग्स करा बॉम्ब, तो तब पता चल गया कि वार सच में छिड़ गई है, अब निकलना है यहाँ से।
आप जिस शहर में थे वहाँ से मिसाइल जहाँ भी डाले गए, जिस भी शहर को नुकसान हुआ, वो शहर आपके शहर से कितनी दूर था?
हाँ, मेरे इससे लगभग सात से दस किलोमीटर की दूरी पे ही ये मिसाइल डाले।
तो यानी वहाँ तक लोगों को वो चीखें, वो आवाज़ें, वो नुकसान आप देख रहे होंगे लोग।
हाँ, वो तो देखे, मतलब जो फाइटर की
कैसा दहशत का कैसा माहौल कैसा था वहाँ पर, डर का माहौल?
मतलब लोग यूक्रेनियंस थोड़े बहुत अ, मतलब उतने ज़्यादा पैनिक नहीं हुए थे। अब उनको क्या है, आदत सी हो चुकी थी ये चीज़ों की। 2014 से चल रही थी मेन तो इनकी वार। जो हम तो नए नए थे वहाँ पे, तो पहली बार देखने को मिला मौका, फिर पहली बार देखना ऐसा नज़ारा, फिर अच्छा नहीं।
अच्छा, जैसे ही आपको पता चला कि जंग छिड़ी तो आप लोगों पर जो स्टूडेंट थे 26, उन लोगों को कैसा एक डर का माहौल, डर महसूस हुआ?
हाँ, वही सब लोग अ, मेरे एक दोस्त का फ्लोर था फोर्थ फ्लोर पे, तो सब लोग वहाँ पे जाके जल्दी इकट्ठा हो गए हम लोग। तो उसके बाद में हम लोग डिसाइड करें कि करना क्या है, तो उसके बाद अलार्म बजा हॉस्टल में, हॉस्टल में अलार्म बजा तो फिर बंकर में ले गए हमने को, बॉम्ब शेल्टर जो अंडरग्राउंड रहता।
कितने दिन थे आप बंकर में अंडर?
दिन नहीं था, मैं दिन में एक दो तीन घंटा रहता था बस। मतलब सिचुएशन जब ज़्यादा ये है, मतलब होने वाली है कुछ, तो वो लोग बंकर में ले जाते थे। फिर सिचुएशन जब नॉर्मल है तो फिर हॉस्टल में रखते थे अपने को।
अच्छा, आपको उस वक्त पर सबसे ज़्यादा किन चीज़ों की याद आती? क्या आप आप सोच सकते थे कि वापस मैं हिंदुस्तान को खैरियत से जाऊँ?
हाँ। नहीं, तब तो मैं कुछ भी ऐसा सोचा नहीं कि जा पाऊँगा। मतलब वहाँ पे अब सिचुएशन बहुत टफ हो गई थी ना, मतलब कोई अब फिर बीच में एक न्यूज़ आती कि खार्किव में एक अपना एक भाई जो नवीन, उसका भी इंतकाल हो गया, जो बाहर कुछ सामान लेने गया था खाने के लिए, उसके ऊपर जब मिसाइल ये हुआ तो वो मर गया वहाँ पे। तो पूरा डर का माहौल और ज़्यादा बढ़ गया कि अभी निकलना भी नहीं है यहाँ से, तो वही कैसा निकले अब इंडिया।
तो क्या खाने का वो सब फूड का इंतज़ाम था आपके? जो भी स्टूडेंट थे उनके
हाँ, हम वही तो हम चार पाँच दिन का तो स्टॉक रख लिए थे अपने पास खाने का।
तो यानी एक डर के माहौल में ज़िंदगी थी।
जी <laughs> बोल सकते हैं आप वही ना।
अच्छा, उसके बाद से आपका सफ़र वहाँ से कौन आपकी मदद करे? हिंदुस्तान की हमारे वतन के तरफ से आपको कितनी मदद मिली? कौन-कौन लोग आपको साथ दिए?
आ, जो इंडियन एम्बेसी है वो बोले कि अब तो वार तो शुरू हो गई बॉर्डर तक निकल जाओ तुम। तो हम क्या करें जो कॉलेज का जो डीन होता है जो हायर अथॉरिटी है उनको जाके बोले कि सर हमें अब सेफ़ नहीं लग रहा है यहाँ पे आप अपने के लिए बस का इंतज़ाम करो। तो अपने कॉलेज से चालीस बस का इंतज़ाम हुआ वहाँ से हम निकले बॉर्डर की तरफ़।
नहीं, अक्सर अक्सर वीडियोज़ मैं देख रहा हूँ जो यूट्यूब पर आते हैं सोशल मीडिया के ज़रिए कि इंडियन एम्बेसी जो रहती है वो तवज्जो नहीं दे रही है, कोई पूछ नहीं रहा है, क्या ऐसा माहौल है?
बॉर्डर हाँ तो बॉर्डर से पहले वो तो सही बात है कि इंडियन एम्बेसी कुछ हेल्प नहीं कर पा रही। जैसे ही आप बॉर्डर क्रॉस करोगे उसके बाद में आपको इंडियन एम्बेसी कांटेक्ट मिलेगा उसके बाद उन्होंने मतलब एक सेफ़ जगह रखेंगे खाना पीना अच्छा से देंगे।
मगर बॉर्डर क्रॉस होने के बाद वहाँ तक तो हमारे हिंदुस्तान की कोई मदद नहीं मिली।
नहीं है बॉर्डर क्रॉस होने से पहले तो कुछ भी मदद नहीं मिलेगी सिर्फ उन्होंने गाइड करेंगे आपको कि ऐसा आओ ये बॉर्डर से आओ बस उतना ही बोलेंगे। रिस्क डाल के अपनी ज़िंदगी का हमें खुद जाना है बॉर्डर तक। उसके बाद में बॉर्डर क्रॉस होने के बाद में जब इंडियन एम्बेसी टेक केयर करेगा।
फिर भी आप उस वक्त में सबसे ज़्यादा किन किन लोगों को याद कर रहे हैं?
ज़ाहिर सी बात है घर वालों को ही और थोड़े बहुत रिश्तेदार।
नाज़रीन, मेरे एक दोस्त का शेर है जो अक्सर मैं भी कहता हूँ, ज़ीशान शाद का, कि रास्ते में मुझे हादसा होने नहीं देती, रास्ते में मुझे हादसा होने नहीं देती, मेरी माँ की दुआएं मेरे साथ होती है। कई लोगों को ये होता है जब वो परेशान होते हैं तो मेरे माँ बाप की दुआएं मेरे साथ है। क्या ऐसा भी आपको महसूस हो रहा था?
वही अल्हम्दुलिल्लाह मतलब रो दिन रात मम्मी जो है टें, टेंशन में थे और मैं मेरा आने का इंतज़ार कर रहे थे वही रात भर नहीं सो रहे थे बोल रहे थे पापा।
तो आप कांटेक्ट में थे?
मैं कांटेक्ट में था मतलब जैसा भी नेटवर्क मिलता था मेरे को वाईफाई कनेक्ट।
ऐसा नेटवर्क की कोई परेशानी कुछ भी नहीं थी?
हाँ नेटवर्क की बॉर्डर पे थोड़ी बहुत थी जो यूक्रेनियंस थे उनको ही बोलते थे कि थोड़ा हॉटस्पॉट <laughs> चालू करो थोड़ी बात करना है घर पे तो वो लोग करते थे कोई।
अच्छा, यूक्रेन वालों का आपके साथ बिहेव कैसा था? वहाँ के लोग क्या सपोर्ट में थे जाने के लिए आप?
लोग लोग सपोर्ट में थे मगर यूक्रेन की आर्मी सपोर्ट में नहीं थी। यूक्रेन की आर्मी जो है अपने को मार रही थी। जहाँ मैं स्लोवाकिया बॉर्डर पे था वहाँ पे लोगों को तो मारे नहीं, मतलब अ, लोगों को तो मारे नहीं, मारने के बदले वो क्या करे, पेपर स्प्रे बोल के, पेपर स्प्रे जो आता आंख में मारने का, वो मार रहे थे सबको।
रैश में। मगर वापस आने के लिए वो लोग सपोर्ट नहीं कर रहे थे आर्मी
जी, यूक्रेनियंस कुछ ऐसा, यूक्रेनियन आर्मी सपोर्ट नहीं कर रही थी, यूक्रेनियन लोग सपोर्ट कर रहे थे।
तो फिर आप वहाँ पर किस तरीके से और कहाँ पर पहुँचे?
हाँ, वही स्लोवाकिया कंट्री जो यूक्रेन के थोड़ा पास में ही आती, 500 किलोमीटर बाद, वो कंट्री में जाके पहुँचे हम।
यूक्रेन से आप वहाँ यूक्रेन से आप वहाँ पर कैसे गए?
बस में गए, जो कॉलेज अरेंज किए थी बस।
बस कितने कितने स्टूडेंट?
66।
वहाँ पर खैरियत से पहुँच गए बसों के ज़रिए।
वहाँ पे पहुँचे चौदह घंटे में।
हम्म।
चौदह घंटे, हालांकि सफ़र था छः घंटे का, चौदह घंटे इसलिए लगे कि ज़्यादा ट्रैफिक होने की वजह से। ट्रैफिक मतलब सब लोग निकलने की तैयारी में थे, तो बहुत बड़ी लाइन थी ना।
तो वहाँ रास्ते में आपको उन चीज़ों का, दिक्कतों का, वो जो मिसाइल वगैरह, उसका कोई नुकसान नहीं हुआ?
नहीं, वहाँ पे नहीं लगा उतना तो अल्हम्दुलिल्लाह। फिर वहाँ पे चौदह घंटे के बाद जब लाइन में खड़े हुए बॉर्डर के पास, उसका लगा बीस से बाईस घंटा निकलने बॉर्डर से, क्योंकि पहले जो प्रायोरिटी दे रहे थे वो उनको यूक्रेनियंस को ही दे रहे थे, यूक्रेनियंस को ही छोड़ रहे थे बॉर्डर पार करने का, इंडियंस और दूसरे जो कंट्रीज़ के थे उनको नहीं दे रहे थे।
अच्छा, आपके साथ जो स्टूडेंट थे वो तमाम स्टूडेंट भी खैरियत से पहुँचे?
जी अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग निकल गए। मेरे साथ थे तमिलनाडु के, केरला के और आंध्र प्रदेश के और एक यूपी का था।
और वहाँ से आप बाई एयर आए?
वहाँ से बाई एयर।
कहाँ पर?
दिल्ली।
दिल्ली से शमशाबाद, बैंगलोर।
दिल्ली से बैंगलोर। जी।
नाजरीन, ये थे मेरे बीच सैयद अशर, जो नौजवान भी हैं और इनकी आपने पूरी दास्तान सुनी। यूक्रेन के जो हालात हैं उससे ऐसा महसूस हो रहा था कई लोगों को शायद वहाँ से स्टूडेंट वापस आए ना आए, मगर फिर भी माँ की दुआ और वालिदैन की दुआएं और तमाम लोग हमेशा रोज़ाना दुआएं कर रहे थे कि उनके बच्चे वहाँ पर से खैरियत से आ जाएं। मगर आज अल्हम्दुलिल्लाह कर्नाटक के भी तमाम जो 43 तकरीबन स्टूडेंट गए थे वो स्टूडेंट वापस आ गए और रायचूर शहर के दो स्टूडेंट, एक सैयद अशर और निजलिंगप्पा कॉलोनी के एक मयूर, वो दोनों भी खैरियत से आ गए हैं। और Atv One TV की जानिब से भी मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं लोगों से भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने मेरे हक़ के लिए दुआ किया, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं वापस मेरे घर आ गया।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अफसर हुसैन है। मैं अशर हुसैन का वालिद साहब। मैं जो मेरा बेटा जो इधर लौट के आया है, ये चीज़ की मेरे को बहुत खुशी है और ये सबके दुआओं का नतीजा है। ये जो भी मेरे बच्चे के हक़ में और जो भी यूक्रेन में जो भी हिंदुस्तान के हर वो बच्चा बच्ची जो फंसे हुए हैं, सबके दुआओं का असर है। तो जो भी दुआ करे रिश्तेदार दोस्तों में और सब सब लोगों का, मैं मैं ख़ास तौर पे मेरे दिल के गहराई से सबको शुक्रिया अदा कहूँगा।
नाज़रीन, एक बात तो मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा, रायचूर के हालात आप बखूबी जानते हैं। 371 जे को लेकर जो पिछले आठ दिन से रायचूर में तमाम लीडर, तमाम पार्टी के लीडर, तमाम संघ समिति के लोग जो नवोदय इंस्टीट्यूट के लिए जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं और सात तारीख को भी शायद, उसकी ख़ास वजह यही है कि रायचूर शहर में जहाँ पर इतना बड़ा एक इंस्टीट्यूट होने के बावजूद भी ऐसे स्टूडेंट स्टूडेंट्स को जब जगह नहीं मिलती, वो फ़ीस पे नहीं कर सकते उतने करोड़, उतने लाखों, तो इसलिए वो लोग यूक्रेन को जाते हैं। अगर 371 जे में ऐसे स्टूडेंट को अगर यहीं पर वो सहूलत मिल गई तो फिर ऐसे हमारे नौजवान वहाँ तक उतनी दूर क्यों जाएंगे? इसलिए नाजरीन, रायचूर शहर में जब इतना बड़ा इंस्टीट्यूट है तो एस आर रेड्डी को भी चाहिए कि नौजवानों को वो 371 में ले, उन तमाम को मौका दे, ताकि ऐसे हादसों से, ऐसी परेशानियों से हमारे नौजवान बचे। मैं आपका मेज़बान एंकर इंडियन बादशाह, A one TV Urdu Raichur से।